फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहम्मद गुफरान है और आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है struggle stories. आपने अब तक हमेशा देखा ही होगा कि लोग सक्सेसफुल होने के बाद अपनी struggle stories को शेयर करते हैं और बताते हैं कि उस माइलस्टोन को अचीव करने में उनको कितना स्ट्रगल करना पड़ा और ड्यूरिंग स्ट्रगलिंग पीरियड उनको कितनी मुश्किलें आई या फिर क्या क्या उन्होंने स्ट्रगल की है। तो उस स्ट्रगल पीरियड को कोई रिकॉर्ड नहीं करता है जब वो स्ट्रगल कर रहे होते हैं। तो आज से हम उसी स्ट्रगलिंग जर्नी को रिकॉर्ड करने जा रहे हैं because मैं चाहता हूं कि ये मेरे लिए भी एक मोटिवेशन का काम करे जब मैं कोई माइलस्टोन को अचीव कर लूं, ठीक है। और मेरे जैसे लाखों फ्रेंड्स हैं, मुझे पता है, जो कि अभी किसी ना किसी कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे होंगे या कहीं ना कहीं किसी ना किसी फील्ड में स्ट्रगल कर रहे होंगे। Because हम जानते हैं जब अभी स्ट्रगलिंग पीरियड में कि ये फेज कितना इंपॉर्टेंट फेज होता है हमारी लाइफ का, जिसको हम एंजॉय नहीं कर पाते हैं, बहुत अकेले होते हैं इस पीरियड के अंदर। हमें ना तो किसी से ज़्यादा बात करना अच्छा लगता है, ना कुछ और काम करना अच्छा लगता है। बस ऐसा लगता है कि जल्द से जल्द हम इस स्ट्रगलिंग पीरियड को निकाल लें और कुछ माइलस्टोन अचीव कर लें जिससे कि हम लाइफ में और आगे बढ़ पाए इसके बाद। तो इस स्ट्रगलिंग पीरियड को कोई भी इतना एंजॉय नहीं कर रहा होता है, तो इसी प्रोसेस को हम एंजॉय करते हुए आगे बढ़ेंगे। और आज से मैं अपनी लाइफ की जो भी स्ट्रगलिंग पीरियड होगा, जो भी अभी मेरा चल रहा है, because currently I am in struggling period after completing my BTech in 2017। I give more than 27 competitive exams और अब तक मुझे किसी भी कॉम्पिटिशन के एग्जाम्स में सक्सेस नहीं मिल पाई है। तो उसी जर्नी को मैं आपसे शेयर करूंगा कि मैंने अपनी प्रिपरेशन में क्या क्या मिस्टेक्स की और क्या क्या मैंने गलतियां की जिससे कि अब तक मैं सक्सेसफुल नहीं हो पाया हूं। Because होता है कई बार हमारी प्लानिंग उतनी अच्छी नहीं हो रही होती है, अगर प्लानिंग अच्छी होती है तो हम उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे होते हैं। और कई बार हम होता है कि एग्जाम के रिक्वायरमेंट के हिसाब से नहीं पढ़ पाते हैं या अपना 100% नहीं दे पाते हैं, जिसकी वजह से हम फेल हो जाते हैं। तो फेल होना कोई बुरी बात नहीं है, बस सबसे गलत बात जो होती है कि लोग गिव अप कर देते हैं एक या दो अटेम्प्ट देने के बाद या चांस देने के बाद। आपको अपने आप को टाइम देना पड़ता है because देखो, हम हैं मीडियोकर स्टूडेंट, आप जानते होंगे। एक होते हैं मेरिटोरियस स्टूडेंट जो कि हमेशा उनकी प्लानिंग और उनकी एग्जीक्यूशन हमेशा से सही होती है और वो अपने स्ट्रगलिंग पीरियड को बहुत कम टाइम तक रख पाते हैं, और अगर करते भी हैं तो उनको हमेशा अंदर से खुद को ये मोटिवेशन रहता है, सेल्फ मोटिवेशन रहता है कि वो कर लेंगे और वो किसी भी माइलस्टोन को अचीव कर लेते हैं बहुत जल्दी। और उनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा होता है क्योंकि अपने पास्ट रिकॉर्ड को हमेशा ध्यान रखते हैं कि मैंने वो अचीव किया है तो मैं आगे भी कर लूंगा। एक होते हैं बिलो एवरेज स्टूडेंट जो कि उनको पता होता है कि शायद हम या तो स्टडीज में इतना अच्छा नहीं कर सकते हैं या फिर वो बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं स्टडी में तो वो भी अपने माइलस्टोन को अचीव कर लेते हैं, या फिर वो किसी अदर फील्ड के अंदर जाके अपने आप को आजमाते हैं तो वहां पर वो सक्सेसफुल हो पाते हैं। Because जरूरी नहीं है कि आप स्टडी के अंदर ही सक्सेसफुल हो सकते हैं, काफी सारे फील्ड हैं, इतने वर्सेटाइल फील्ड हैं आजकल कि आप किसी भी फील्ड में अपने आप को आजमा सकते हैं और वहां पर आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। और एक होते हैं हमारी तरह के एवरेज स्टूडेंट, आप समझ गए होंगे, जो कि 70 to 80% वाले होते हैं, 80 जिनके हमेशा से इतनी परसेंटेज बन रही होती है स्कूल टाइम से, और उनको और उनके पेरेंट्स को भी हमेशा से ये लगता है कि नहीं हमारा लोंडा तो फोड़ेगा, हमारा लोंडा तो एक दिन कुछ ना कुछ बनेगा। और वो सही भी है। देखो, एवरेज स्टूडेंट ही सबसे ज्यादा होते हैं, आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा भीड़ ही एक मीडियोकर या एवरेज स्टूडेंट की होती है हर जगह।
तो वही लोग सबसे ज़्यादा परेशान हो रहे होते हैं। Because कई बार ऐसा होता है कि मैं खुद एक एवरेज स्टूडेंट हूँ, तो मुझे पता है कि अब तक मैं कितनी बार कंपटीशन के एग्जाम दे चुका हूँ, कितनी बार फेल हुआ हूँ, लेकिन बस एक ही चीज़ हमेशा रहती है कि मुझे गिव अप नहीं करना है। Because जिस चीज़ को मुझे पता है कि मैं कर सकता हूँ, अंदर से फील आता है। हाँ, किसी चीज़ में अगर हम गलती से एंटर हो चुके होते हैं कि नहीं यार मुझे ये चीज़ करनी ही नहीं चाहिए थी, मेरा बिल्कुल मन नहीं करता इस चीज़ को करने में, तो वो बात अलग होती है। बट मेरा हमेशा से इंटरेस्ट रहा है, इसलिए मैंने इंजीनियरिंग की और उसके बाद मैं अब कॉम्पिटिशन की एग्जाम दे रहा हूँ। हाँ, मानता हूँ कि शायद ड्यूरिंग इंजीनियरिंग मैंने अपने फंडे उतने अच्छे से स्ट्रॉन्ग नहीं किए होंगे, जिसकी वजह से कॉम्पिटिशन के एग्जाम को क्रैक करने में इतना टाइम लग रहा है और सही तरीके से प्लानिंग या उसको प्लान को एग्जीक्यूट नहीं किया होगा। लेकिन अब मैं अपने आप को डिसिप्लिन बना रहा हूँ और प्लानिंग को एग्जीक्यूट करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, जिससे कि अब आने वाले जो मेरे कंपटीशन के एग्जाम्स हैं उनको हम फोड़ सकें और इस स्ट्रगल इस जर्नी को हम एंजॉय कर सकें टिल then, जब तक कि मुझे फर्स्ट माइलस्टोन अचीव नहीं हो जाता है। Because बस एक ही चीज़ मैंने अपनी इस जर्नी से सीखी है कि मुझे कितनी भी मेरे को टफ टाइम आए या कुछ भी आए, मुझे गिव अप नहीं करना है। Because अगर मैं इस फील्ड को छोड़कर किसी और फील्ड में भी जाऊंगा तो वहां पर भी कॉम्पिटिशन है, वहां पर भी मुझे स्ट्रगल तो करना ही पड़ेगा। तो जब मैं इस फील्ड में आ चुका हूँ और मेरा इंटरेस्ट है इस फील्ड में, तो मुझे इसी फील्ड के अंदर अपने आप को हमेशा मेरे को लगे रहना है, मतलब बस कंटिन्यू मेरे को लगे रहना है, गिव अप नहीं करना है। Because आपने देखा होगा कि काफी हमारे जैसे ही एवरेज स्टूडेंट है जो कि आज बहुत सक्सेसफुल है, लेकिन उन्होंने बहुत लंबा स्ट्रगल पीरियड निकाला है अपनी ड्यूरिंग प्रिपरेशन। आपको बता दूं कि ये जो लास्ट ईयर के टॉपर थे अपने जुनैद अहमद सर, जिनके ऑल इंडिया रैंक 3 यूपीएससी के एग्जाम्स में आई थी, तो फिफ्थ अटेम्प्ट में जाकर उन्होंने आईएएस कैडर उनको मिला है, आईएएस की जो उनको रैंक मिली है, because उससे पहले वो इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज में थे। तो फोर्थ या फिफ्थ अटेम्प्ट में जाकर अगर कोई बंदा यूपीएससी क्रैक कर रहा है तो आप सोचिए कि उसकी स्ट्रगल जर्नी कितनी लंबी रही होगी। हम एक या दो अटेम्प्ट देने के बाद अपने आप को सोच लेते कि यार हम नहीं कर सकते हैं, ऐसा नहीं होता है। अगर हम कई बार लगता है हमें कि यार वो सामने वाला बंदा एक या दो बार में कर रहा है और हम नहीं कर पा रहे, इसका मतलब ये नहीं है कि हमें कैपेबिलिटीज नहीं है उस एग्जाम को क्रैक करने की। अपने आप को कभी भी कम नहीं मानना है, बस अपनी स्ट्रेंथ और अपनी वीकनेसेस को हमेशा ध्यान रखना है कि आप क्या गलतियां कर रहे हैं, उन पे आपको वर्क करना है और उसके बाद आपको आगे बढ़ते जाना है। आप अपना लेवल हमेशा अप करते जाएंगे और कहीं ना कहीं किसी मोड़ पे जाकर आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। Because यही मैंने देखा है अब तक, जितने भी मैंने देखे हैं फाइटर जो कि आज सक्सेसफुल हैं, आप एवरेज स्टूडेंट रहे हैं या फिर मीडियोकर रहे हैं वो अपनी लाइफ में। आप MS Dhoni को देख सकते हैं, उन्होंने कितना स्ट्रगल किया है इंडियन टीम में आने में, लेकिन आज उन्होंने अपने टैलेंट के दम पर जिस तरह का मुकाम अपना इंडियन टीम में बनाया है, सभी जानते हैं कि वो कितना लेट इंडियन टीम में आए थे। बट ये मैटर नहीं करता है कि आप कितना लेट एंट्री लेते हैं किसी भी फील्ड में, बस मैटर ये करता है कि आप उस प्रोसेस को कितने अच्छे से एंजॉय करते हैं और उससे कितना सीखते हैं, जिससे कि आगे आप कम से कम मिस्टेक अपनी लाइफ में कर पाए। तो उसी स्ट्रगल जर्नी को हम रिकॉर्ड करेंगे और टिल then जब तक कि फर्स्ट माइलस्टोन अचीव नहीं हो जाता है तब तक हम इस struggle stories को जारी रखेंगे और बताते जाएंगे कि किस तरीके से हमारा रूटीन है, क्या स्ट्रगल हमने अब तक किए हैं, क्या मिस्टेक मैंने अपनी ड्यूरिंग प्रिपरेशन की है। Because after के 12th मैंने जेई के एग्जाम भी दिए, jee mains, JEE advance जो आज जाने जाते हैं, पहले उनको AIEEE और IIT JEE जाना जाता था।
वो एग्जाम्स में भी मेरे को सक्सेस नहीं मिली। उसके बाद आफ्टर कंप्लीटिंग बीटेक मैंने IES और Gate की प्रिपरेशन की, उसमें भी मैं अब तक लगा हुआ हूँ टेक्निकल एग्जाम्स में। अभी भी करंटली PSUs के एग्जाम्स की मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ। और कैसे मैंने उन एग्जाम्स के अंदर मेरी प्रिपरेशन रही और किस तरीके से मेरा राइट एग्जीक्यूशन या फिर कई बार राइट प्लानिंग में नहीं कर पाया, जिसकी वजह से मुझे फेलियर्स वहाँ पर मिले, तो उन सभी struggle stories को मैं आपको फ्लैशबैक में ले जाकर आपको शेयर करूंगा। और एक छोटी सी जर्नी जो कॉलेज की, जहाँ पर मुझे प्लेसमेंट भी मुझे मिला, अच्छा प्लेसमेंट भी मिला था, बट होता है कि आप सेटिस्फाई नहीं हो रहे होते हो आपकी जॉब से और उसके बाद आप अपना फील्ड चेंज कर लेते हो, तो उस चीज़ को भी मैं आपसे शेयर करूंगा। Because मैं जानता हूं कि मेरे जैसे लाखों फ्रेंड्स हैं मेरे जो कि अपने स्ट्रगलिंग पीरियड से गुजर रहे हैं इस समय और अभी सब वो स्ट्रगलिंग पीरियड में है। तो हम इस प्रोसेस को एंजॉय करेंगे यार साथ में, because सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि हम इस प्रोसेस को एंजॉय नहीं कर पा रहे होते हैं, हम इसको काट रहे होते हैं कि बस जितना जल्दी हो सके कट जाए। अगर हम इसको अच्छे से एंजॉय करेंगे इस प्रोसेस को, तो शायद एक होता है ना कि हमें पता भी नहीं चलेगा कब हम सक्सेसफुल हो गए। हम इस प्रोसेस को एंजॉय करते हैं, जो डेली रूटीन होता है हमारा कि हमें इतने घंटे पढ़ना है, हमें इतने घंटे अपने काम को देना है, उस प्रोसेस को हम एक हेडेक नहीं बनाए कि नहीं यार मुझे तो ये करना है यार। मतलब एक होता है ना कि हम बस एक हेडेक बना लेते हैं कि यार मुझे तो कैसे भी करना है ये। हम उसको एंजॉय करते हुए करते हैं कि आज अगर मुझे पढ़ना है, 3 घंटे भी पढ़ना है या 8 घंटे भी पढ़ना है, तो मैं उसको अच्छे से एंजॉय करता हुआ पढ़ूं, है ना। क्योंकि ये फेज मुझे निकालना ही है, या तो मैं उसे एंजॉय करता हुआ निकालूं या फिर मैं उसे एक होता है ना कि अपना हेडेक मानता हुआ निकालूं कि नहीं यार मुझे तो निकालना ही है। तो हम क्यों ना उसको एंजॉय करते हुए निकालें, ठीक है। इस प्रोसेस को हमें पता होता है कि हम कितने अकेले होते हैं स्ट्रगलिंग पीरियड में, तो इस प्रोसेस को हम एंजॉय करते हुए निकालेंगे और टिल then जब तक कि हम सक्सेसफुल नहीं हो जाते हैं, ऐसे हम struggle stories को रिकॉर्ड करते हुए जाएंगे। आगे मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, because ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी कि किस तरीके से मेरा कॉलेज के टाइम क्या मेरी प्रिपरेशन रही उस समय, या फिर कैसा मेरा रिकॉर्ड रहा अब तक स्टडी में, और क्या मेरे को प्लेसमेंट मिला, उसके बाद कैसे मैंने कंपटीशन की एग्जाम्स की प्रिपरेशन की और क्या गलतियां मैंने की जिसकी वजह से अब तक मैं कोई भी कंपटीशन का एग्जाम क्रैक नहीं कर पाया हूँ। तो ठीक है, टिल then आप हमेशा मोटिवेटेड रहिए, ध्यान रखिए अपना, और बस हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिए कि हमें कभी भी गिव अप नहीं करना है, हमें हमेशा लड़ते रहना है अपने ड्रीम्स के लिए, because हम ही हैं जो लड़ते रहेंगे टिल जब तक हमें अपने ड्रीम्स अचीव नहीं हो जाते हैं, because कोई नहीं आने वाला है हमें अपने ड्रीम्स के लिए लड़ाने वाला। ड्रीम्स हमारे हैं, सपने हमारे हैं, गोल्स हमारे हैं, तो लड़ने वाले भी हम ही हैं, ठीक है। तो हमें किसी और की बातों में आकर ये नहीं करना है कि हमें गिव अप कर देना है या फिर हम किसी और फील्ड में जा रहे हैं, वहां पर भी आपको उतना ही टाइम देना पड़ेगा, because होता है कि एवरेज या मीडियोकर स्टूडेंट होता है उनको टाइम लगता ही है, ठीक है। तो टिल then आप अपना ध्यान रखिए और फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।